नमस्कार दोस्तों हम से खेए 2D Animation और 2D Animation में आपको बता रहे थे एनिमेट सेसी के बारे माँ तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा यह जो मेरे स्कीम पर आप देख रहे हैं यह जो डॉग चल रहा है इस टैप का एनिमेशन हम कैसे करते हैं आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों हमारे पास एक जो है इलेक्स्टेटर में कुछ इस टैप से क्रिएट किया गया है इस डॉक को और यहां पर आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही पैर है तो हम पहले किया अगर करते है इसको इंपोर्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं यह पे एक DOG का इलस्टेटर Ireland और इसको उठाकर हम सिसीमे रखते हैं यहां पर हम इंपोर्ट ओण cinstack किलिक करते हैं यह हमारे पास जो है आ गया है अब हम इसको थुड़ा सा चोटा कर लेते हैं इतना चोटा हमने कर लिए इसको क्या करेंगे इस्की कुछ सेटिंग करते हैं जैसे माल now यहां पर दिख लाइन आउट-लिन को मैं मैं हटा देता हूं यहां से इस पर अंदर जाते हैं अंदर जाने के बाद हमें क्या करता हूं यहां पर क्लिक करते हैं और इसको मैं यहां पर दोस्तों धियान रखिएगा जब इस पर क्लिक करते हैं यहां पर जब जाते हैं टूल में टूल के अंदर यहां पर जाने के बाद आपको धियान रहना चाहिए कि Erage Line पर क्लिक होना चाहिए अदर्वाज क्या होगा आपका पूरा चीज को Remove कर देगा हमने इसको Select कर रखें Erage Line को अब हम क्या करेंगे इस पर हम Remove करते हैं सिर्फ Line को ही Remove करेगा यह कुछ इस टैप से हमने इसके यहां से भी मैं इसके Line को Remove कर देता हूं इसी टैप से इसके पैड पीछे वाले पैड में जाते हैं और इसको मैं यहां से Remove कर देता हूं और यहां से भी इस टैप से मैंने इसके जो है रिमूब कर दिये उसके इसे बाद मैं क्या करता हूं यहां पर एक लाइन दिख रहा है इसके पूछ में इस लाइन को भी मैं यहां से रिमूव कर देता हूं कुछी स्टैप से और इसमें भी line दीख रहा है तो मैं इसको भी remove करूँगा इसको जाते हैं और मैं यहां तक remove करूँगा इस line को step से और यहां पे देखिए इसके इस टैप से mix हो गया कितना करनेक बात मैं क्या करूँगा यह सभी को layer को अलग-अलग हम symbol में convert करेंगे तो पहले हम इसको select करते हैं यहां पर देख सकते हैं इसके जो body है इसको इसके पूछ को भी मैं कर देता हूं अलग-अलग करके अब मैं इतना करने के बाद में क्या करूँगा जो body है वह तो पर रहत तो control shift और up की प्रेस करें तो उपर हो जाता है इसी टैप से यहां पर भी सेट है इस टैप से हो गया है अब मैं क्या करूँगा जो यह पैर है इस पैर को मैं एक बार पूरे को select करता हूं और अब मैं सभी को select करता हूं और distribute layer कर देता हूं यहां से distribute layer पर क्लिक कर सकते हैं अब आप देख सकते हैं यहां पर जो layer है सभी अलग-अलग हो गया है और मैं इसके जो pointer है आप देख सकते हैं इस कि यहां से हम को इसको animation लगाना है तो मैंने इसको यहां पर लगाए और यह पार्ट है इसको मैं यहां पर लगाता हूं इसके जो बोडी है, बोडी को मैं नीचे की ओर लगाता हूं और जो ये पीछे पेडो का पॉइंटर मैं यहाँ पर लगाता हूं और उसके बाद इतना करने के बाद हम क्या करते हैं इस जो लेक का पार्ट बनाए है जो पैड का दोनों का इसके अंदर जाते हैं इसके अंदर जाने के बाद आप देख सकते हैं तीन यहां पर लेयर बना हुआ तो मैं इसको क्या करता हूं हम distribute layer कर लेता हुँ यहां से मैंने इसको सिमबॉल में convert कर लिया था हम distribute layer कि यह और तीनों अलग-לग layer पे बन गया अब मैं इसका भी pointer में set करता हूँ एक यहां पर और इसका प्यणिटर में set तक लगाएंगे आप 40 प्रेम तक हम क्या करते हैं एप 6 प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस टैप से मैंने जो है इस पर फ्रेम लगाया हूं और इसके बाद क्या करता हूं मैं 20 प्रेम पर जाता हूं यहां पर F6 लगाता हूं और यहां पर हम क्या करेंगे इसको इसको मैं कुछ step से rotate करता हूँ इस step से और इसको भी मैं थोड़ा सा rotate कर लेता हूँ कुछ step से यहाँ पर step से rotate कर लिया हूँ अब देख सकते हैं कुछ step से rotate हो गया है और इसको मैं थोड़ा सा सीधा करता हूँ और इसके बाद मैं जाता हूँ 25 फ्रेम पर को थोड़ा सा और Rote at करूंगा इस Be Again इस पर में क्या करूंगा इसको थोरा-sa और इस वार मैं क्या करूँगा इसको रोटेट करूँगा आगे की ओर आगे की ओर रोटेट किया और मैं करूँगा इसको इस टैप से अब देख सकते हैं कुछ इस टैप से पाइर यह उठाया और फिर से मैं 35 फ्रेम के जाऊंगा और इस बार करूंगा और भी टेड़ा इस टैप से अब देखाता हूं आपको ऐसे गया ऐसे गया ऐसे अगर ओन करके चलाता हूं देखिए और इसको मैं थोड़ा सा सीधा कर लेता हूं यहां पर और सेम लेक को मैं यहां पर भी रखता हूं ठीक है अब मैं इसको अगर चलाता हूं देखिए कुछ इस टैप से चलेगा और मैं इसको क्या करता हूं क्लासिक ट्विन करता हूं अब देखते हैं देखिए और जहां पर प्रॉब्लम हो रहा है उसको हम सही करेंगे अभी देखिए यहां पर सही है यहां पर दिक्कत हो रही है और यहां पर तो मैं जहां पर दिक्कत हो रही है वहां पर सही करेंगे यहां पे दिक्कत हो रही है, इसको मैं रखूंगा, यहां पर इसको यहां पर, अब देखिए, यहां पे दिक्कत हो रही है, तो इसको मैं सहीज करूंगा, अब देखते हैं यहां पर दिख्कत हो रही है तो मैं इसको इस टैप से करूँगा अब मैं चलाता हूं देखिए कुछ इस टैप से इसमें इनिमेशन हो गया हमारा एक पैर जो है हो गया अब मैं दूसरे पैर के अंदर जाता हूं और इसको मैं right button click करता हूं distribute layer करता हूं distribute layer करने के बाद मैं इसको रखूँगा यहां पर और इसका जो pointer है यहां पर और इसके pointer को मैं यहां पर रखूँगा जिस हिसाब से में आगे वाले पैर को नगाया हुं। उसी ताप से इस पैर को भी हम एनिमेशन लगाएं। हम 50 fram पे जाते हैं F6 लगाते हैं उसके बार मैं 20 frames पर जाता हूं A5 लगाता हूं ठाए peng क्या करेंगे। इस पैड को मैं रखूँगा, आगे की और, आगे इंसेंस की, इस पैड को रखूँगा पीछे की और, कुछ इस टैप से, और इस पैड को भी मैं थोड़ा सा सीधा करूँगा, इस टैप से, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ इस टैप से रखा हूं, और फिर से मैं पच् करूँगा पीछे की और आब देख सकते हैं कुछ 싸p से और वह को इस को इसे रोटेट करूँगा यहां से और आब मैं जाँगा तीस प्रेम तर मैं इसको फूरे को रोटेट करूँगा आगे की और आगे की और रोटेट किया और इसको भी मैं रोटेट करूँगा आगे की और इस टैप से और दियान रहे कि सही से प्लेस्मेंट हो इसका आप देखिए इस टैप से इस टैप से और फिर मैं 35 प्रेम पे जाओंगा और इसको मैं रोटेट करूंगा और भी ज्यादा इस टैप से और इसको रोटेट इस टैप से और यहां पर मैं इसको थोड़ा सा रोटेट कर दूँगा इस टाइप से इसमें एदिमेशन आ गया है अब मैं क्या गरूंगा? इसको सभी को सलेक्ट करते हैं और क्लासिक टुिन कर देते हैं अब मैं देखता हूँ अगर इसको एनिमेट करते है देखिए कुछी स्टाइब से इनिमेशन हो गया इसमें मैं 40 प्रेम तक इसमें इनिमेशन लगाता हूँ यहां पर tap 6 और control interface करते हैं आप देख सकते हैं कुछी स्टाइब से इसमें इनिमेशन आ गया है अब हम क्या करेंगे इसी पैड को हम सेम जो है पीछे वाले पैड को मतलब चार पैड बनाना है तो हम क्या करते हैं यहां पर हम क्या करते हैं इस पैड को कोपी करते हैं हमने यहां पर कोपी किया और यहां पर मैं एक न्यू लेर क्रियेट करता हूं और यहां पर मैं करता हूं पेस्ट कर दिये पेस्ट करने के बाद मैं क्या करूंगा यहां पर रखूंगा इसको और यह बोडी के पीछे रहेगा आप देख सकते हैं बोडी के पीछे आगया अब देखिए दोनों जो पैड है सेम तरीके से मुवमेंट कर रहा है लेकिन हमें क्या करना है इस पैड को हमको यहां पर 20 पे क क्या करेंगे इसको कोफी करेंगे कोफी किये और बोडी के नीचे हम लेयर लगाएंगे इसके नीचे यहां पर क्लिक करते हैं और यहां पर पेस्ट करते हैं पेस्ट करने के बाद मैं क्या करूंगा इस पैड को मैं रखूंगा आगे की और जो दिखना चाहिए और यहां प इसको मैं और भी थोरा सा ऊपर करूँगा और पीछे की ओर करूँगा आप देख सकते हैं अब मैं अब कंट्रोल इंटरप्रेस करता हूं देखिए आप देख सकते हैं कुछ इस टैप से इसका जो है एनिमेशन शुरू हो गया है अब मैं इसको क्या करूँगा यहां पर मैं एनिमेशन इसमें लगाऊंगा एनिमेशन कैसे लगाते हैं एक तो थोरा सा मैं कान पर भी एनिमेशन लगाऊंगा तो मैं यहाँ पे यह हमारा जो है कुछी step से animation इसमें आ गया है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे app 6 लगाता हूँ app 6 लगाने के बाद मैं यहाँ पे जो है 10-10 frame पे मैं animation लगाऊंगा 10 frame पे जब आते हैं तो क्या करूँगा select करते हैं सभी को और नीचे करेंगे 5 बार एक दो तीन चर पांच उसके बाद मैं यहाँ पे same रहेगा यहाँ पे मैं करता हूँ app 6 और यहाँ पे app 6 लगाता हूँ और यहाँ पे मैं करूँगा 5 बार उपर एक दो तीन चर पांच ठीक है और इसमें लगाऊंगा classic twin लगा दिये और इसमें मैं क्या करूँगा थोड़े से पूछ को भी animation करूँगा यहां पे जब आते हैं यहां पे जब आते हैं तो इसमें मैं रखूँगा नीचे की और यहां पे भी मैं रखूंगा नीचे की और और यहां पे जबाता है इसके कान को रखूंगा मैं इस तरफ और यहां पे जबाता है कान को इस तरफ अब मैं इनिमेशन करके दिखाता हूं देखिए कुछ इस टैप से जो है इसमें इनिमेशन हो गया है अब मैं क्या करूंगा इसके अंदर जो है एक बैक्ग्राउंड लगाऊंगा तो बैक्ग्राउंड के लिए मैं क्या करता हूं एक स्लेक्ट करते हैं मालेज हमारे पास एक बैक्ग्राउंड है मैं यहाँ पे एक new layer create करता हूँ और यहाँ से मैं इस background को लेता हूँ इसको इधर रखता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं इसको पहले तो हम F8 करके symbol में convert करते हैं फिर मैं यहाँ पे F6 लगाता हूँ और इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर और इसमें लगाएंगे classic twin control interface करते हैं आप देख सकते हैं कुछ इस टैपस इसमें animation आ गया है तो यह था दोस्तों कोई भी character को हम animation कैसे लगाते हैं तो इसमें कुछ ज्यादा animation हो गया तो मैं क्या करूंगा इसमें मैं तोड़ा सक कम लगाता हूँ control interface करते हैं आप देख सकते हैं कुछ इस टैपसे इसमें जो है animation आ गया है तो दोस्तों इस टैपसे कोई भी आपको अच्छा लगा तो लाइक के साथ अगर दोस्तों को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज सब्सक्राइब करें जिससे मैं कोई भी आगए वीडिए लेका आँ तो उसका अबडेट आपको तुरंत मिल जाए तो मिलते दोस्ते अ水क्ष् वीडियो में आज के लिए थैंक यू